वीजी कुजीन में आप सुब का स्वागत है, इत एंजॉइ वाव, किता यमी लग रहा है ये ये है समर स्पेशल रिंग मैंगो फ्रूटी, जिसे मैंने घर पे बनाया है, बहुत इजी तरीके से घर में रखे आसान से मिलने वाले समान से, तो चलिए आज हम बनाते हैं समर स्पेशल रिंग मैंगो फ्रूटी, तो आज हम बनाने जा रहे यलो वाले और एक है चोटी कैरी जो हर्णी करी होथी है और उसके लिए चाहिए हमें अधा कप चीनी है एक समूड़ पर बना लिया है थोड़ा सा पानी डालके इसको पीच लिया था ।ब हम गैस पर एक कड़ाई रख देंगे यह पैल अब जब एक दो मिनट इसको पकाने के बाद हम इसमें चीनी एड़ करेंगे क्योंकि अब यह बजार जैसा कलर नहीं आया इसमें तो हम इसमें हलका सा यलो कलर का फूड कलर डाल देंगे ताक एकदम बजार जैसा कलर आजाए क्यों पकाईंगे लो थी मिनट के लिए उसके बाद हम इसमें चीनी एड़ कर जाते हैं आजब आदे कब चीनी है जादा चीनी अपने टेस्स के अकॉड़्िंक हम या ज्यादा कर सकते हैं इसको अब हमें 5-6 मिनट के लिए पकाना है तो अब यह 3-4 मिनट हो गए इसको को खोते वे अच्छा से बबल आ गए तो बस एक-दो मिनट और पका लेंगे फिर हम इसकी गैस आफ कर देंगे तो अब हमारा यह मिक्सचर बन के रेडी है और मैंने इसको थोड़ा सा ठंडा कर अब चाहें तो इसको चान भी सकते हैं बड़ मैं इसको ऐसे ही रख रहे हूं क्योंकि थोड़ा पल्पी अच्छा लगता है तो चलिए इसको एक बोल में हम ट्रांसफर कर लेते हैं अब इसमें हम पानी एड करेंगे तो अब इसमें एक लीटर च्छा चिल्द पानी एड करेंगे और इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे क्योंकि इसको हमने अच्छे से पका लिया तो इसको हम 15-20 दिन के लिए फ्रिज में स्टोर करकी भी रख सकते हैं एक बॉटल में भरके स्टोर करकी भी रखा जा सकता है और जब मन करें तब पी सकते हैं सबको अच्छे से मिक्स कर लेंगे देखिए हमारी बजार जैसे लगने वाली टेस्टी और हेल्दी मैंगो फ्रूटी घर पर बनकर रेडी है तो आप भी इसे जरूर बनाए और इस गरियों में इसका मज़ा लें ट्रिंक एन जोए इसी तरह की टेस्टी टेस्टी हेल्दी रेसिपीज को और देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें लाइक बटन दबा दें बैल आइकन प्रेस कर दें ताकि नए रेसिपीज की अपडेट मिलती रहे और वीडियो अगर अच्छी लगे तो अपने फ्रेंट्स और फैमली में इसको शेयर करें